में भगवान राम की मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठा को लेकर दिल्ली ही नहीं देश भर में लोगों में एक अलग ही उत्साह देखने को मिल रहा है और ऐसे में हर राम भक्त अपने अपने तरीके से भगवान राम को प्रसन्न करने के लिए, साथ ही वर्षों से लंबित इस दिन को सेलिब्रेट करने के लिए प्रयास कर रहे हैं। लेकिन हरिनगर इलाके के रहने वाले दिनेश खंडेलवाल, जो पेशे से एक ज्वेलर है, लेकिन राम भक्ति की धुन ऐसी चढ़ी कि इन्होंने पूरा सुंदरकांड बहुत ही भव्य तरीके से लिख डाला। और आपको ये बताते हुए मुझे भी बहुत खुशी हो रही है कि इस राम भक्ति को प्रदर्शित करने में पूरे जो सुंदरकांड को इन्होंने लिखा है वो लगभग साढ़े तीन सौ पन्नों का है और इसे लिखने में इन्हें लगभग डेढ़ साल का वक्त लगा। हमारे साथ दिनेश खंडेलवाल हैं, हम उनसे ही बात करते हैं कि कैसे भव्य तरीके से, क्योंकि जो इन्होंने लिखा है उस पेपर का आकार शिवलिंग का है, साथ ही जो पेन है वो भी खास तौर पर सिल्वर और गोल्डन कलर से है जिससे लिखा गया है। हम इनसे ही बात करते हैं।
दादाजी श्री रामजी लाल जी खंडेलवाल जी इसी का उस पर पूजा पाठ भक्ति बहुत ज़्यादा करते थे। तो उन्हीं की उसको देखकर मेरे मन में विचार, जब मैं 20 साल का था तो ऐसे ही कोई व्यक्ति है ना, राम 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 दो कलर के पेन से लिख रहा था। तो मैं कहा यार ये दो कलर के पेन से लिख सकता है तो मैं कुछ इस तरीके से करूँ कि उसी दिन मेरे दिमाग में आ गया कि अभी रामचरितमानस को इस तरीके से करूँ कि जो पूरे वर्ल्ड में सब रामचरितमानस को देखें। क्यों? आजकल हर कोई कलरफुल चीज़ को देखना चाहता है। तो इसी तरह से मैंने राम राम कर कर हर पेज पे करीब करीब चार हज़ार से भी ज़्यादा राम राम लिखे हैं, वो भी अलग अलग कलरफुल डिजाइन से, और बैक पेज पे पूरी रामचरितमानस लिखे, सातों कांड लिखे हैं मैंने। फिर उसी हिसाब से उसको देखकर मैंने सोचा कि रामचरितमानस बाहर निकलनी चाहिए, लोगों तक जानी चाहिए, हर घर रामचरितमानस होनी चाहिए। इसी चीज़ को सोचकर मैंने ये रामचरितमानस लिखा। तो ये बता रहे थे कि बाइबल इस वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा बिकती है, तो हम भी चाहते हैं कि रामचरितमानस को लोग देखें, इस नई तरीके के रामचरितमानस, अनूठी रामचरितमानस को देखें, और हर घर में रामचरितमानस होनी चाहिए। जिस तरीके से हमारे देश का वो है कि हर घर तिरंगा, तो इसी तरह से हर घर रामचरितमानस। तभी हम लोग आगे अपने इसको आगे समाज को, हिंदुत्व को आगे बढ़ाएंगे, आगे सोचेंगे कि हर व्यक्ति के घर में रामचरितमानस होगी, पूजा पाठ होगा। आज पूरी दुनिया राममय है और सब जगह राम नाम की धुन है।
जो आपने लिखा अभी
अभी रिसेंटली मैंने राम मंदिर के लिए एक सुंदरकांड की रचना वो बनाया, नया तरीके से बनाया है। हनुमान जी की कृपा है कि शिवलिंग की आकृति के ऊपर उसको ब्लैक पेज को कटिंग कर कर शिवलिंग की आकृति दी है। शिवलिंग की आकृति के ऊपर पूरा सिल्वर पेन से राम पूरा सुंदरकांड मैंने लिखा है। बैक पेज पे ओम वर्ड लिखा हुआ है, पूरा एक सिंगल गोल्डन कलर में, और ओवल शेप में पूरे सुंदरकांड को लिखा गया है, जो भी सिल्वर कलर की पेन से लिखा है, और गोल्डन कलर के पेन से दोहा, छंद वगैरह सब ये लिखे हुए हैं। क्योंकि रामचरितमानस के अंदर सुंदरकांड का एक बहुत बड़ा महत्वपूर्ण वो है।
बहुत बड़ा महत्वपूर्ण कांड है सुंदरकांड जो है, उसमें हनुमान जी के बारे में सब कुछ हनुमान जी के बारे में ही ज़िक्र किया गया है उसके बारे में।
आप ये अपनी जो उपलब्धि है इसको अयोध्या के राम मंदिर में डोनेट करना चाहते हैं?
जी, अगर मुझे सपोर्ट मिला तो मैं चाहता हूँ कि जो सुंदरकांड मैंने अयोध्या राम मंदिर के लिए लिखा है वो राम मंदिर तक पहुँचे, क्योंकि इसको लिखने में मैंने बहुत मेहनत की है। जिस दिन से राम मंदिर की नींव पड़ी थी उसी दिन से मैंने सुंदरकांड को लिखना शुरू किया कि मैंने भी सोचा कि मैं भी कुछ करूँ अपने देश के लिए, अपने समाज के लिए, कि इस तरीके का कुछ काम करूँ। जैसे सुंदरकांड ही लिख दिया, क्योंकि पूरी रामचरितमानस इस रूप में लिखना मेरे लिए डेढ़ साल में पॉसिबल नहीं था, तो सुंदरकांड को ही मैंने एक अपना वो बनाया हनुमान जी की कृपा से। उनकी कृपा हुई, सुंदरकांड लिख गया डेढ़ साल के अंदर, और मैं चाहता हूँ कि ये सुंदरकांड वहाँ तक पहुँचे।
पेशे से आप ज्वेलर हैं, वक्त कैसे निकाल पाते हैं?
बस अपने काम की जगह काम को रखता हूँ, इसके लिए मैं अलग से वक्त निकालता हूँ, क्योंकि मैं करीब 22 से 25 साल हो गए मेरे को रामचरितमानस पे काम करते करते। मैं रात को सुबह ज़रूर इसके लिए वक्त निकालता हूँ। सब मुझे, मेरे ऊपर जो कृपा है, आज मैं जो भी हूँ सिर्फ इसी की वजह से हूँ। वो भगवान राम की, हनुमान जी की मुझ पर इतनी कृपा है, वो कहते हैं कि आप इस कार्य को करिए, हम, मैं आपके साथ पीछे खड़ा हूँ। तो इसी चीज़ को देखकर कि मैं भी चाहता हूँ कि हर घर रामचरितमानस पहुँचे, हर घर में सुंदरकांड का पाठ हो, इसी तरीके से हम आगे बढ़ते रहें।
कहते हैं कहीं ना कहीं पुरुष की सफलता के पीछे जो महिला, जो इनकी पत्नी, उनका हाथ होना बहुत ज़रूरी है। वो हमारे साथ बैठी हुई हैं, हम उनसे बात करते हैं कि उनका किस तरह से सपोर्ट रहा, क्योंकि जिस तरह से इन्होंने ये उपलब्धि हासिल की है, इसे हासिल करना बहुत ही मुमकिन, नामुमकिन लग रहा था। हाँ, सबसे पहले अपना परिचय दे दें।
नमस्कार, मैं कविता खंडेलवाल, दिनेश जी की वाइफ।
जी।
देखिए, मेरा, मैं ये कहूँगी कि इस रामचरितमानस और सुंदरकांड को लिखने में मेरा कोई डायरेक्ट सपोर्ट तो नहीं रहा। हाँ, इनडायरेक्ट इतना ज़रूर रहा है कि कि मैंने इनको हमेशा पॉजिटिविटी दी है, क्योंकि देखो ये एक दिन, एक कुछ घंटों या कुछ महीनों का काम नहीं था, एक लंबे टाइम का काम था। तो ऐसे में कई बार इंसान बहुत नेगेटिव भी हो जाता है या कभी-कभी सेकंड थॉट्स भी आ जाते हैं, तो उस टाइम इनको पॉजिटिव रखना और इतने लंबे टाइम में अपनी फैमिली, बच्चों को लेके कुछ चिंताएँ होती हैं, तो उन चिंताओं को मैं अपने अपने हिसाब से उन चिंताओं को इनकी दूर करती थी। तो इस तरह से इनका सपोर्ट रहा। हाँ, ये है कि बच्चों के लिए जो भी इनके मन में थॉट्स आते थे या मेरे लिए आते थे, तो उनको मैंने अपने हिसाब से मैनेज किया, इसी तरह से उनको कोऑपरेट किया।
तो देखिए, राम भक्ति का ये अलग ही रंग है जो खंडेलवाल परिवार ने हासिल किया है और अब इनकी इच्छा यह है कि अयोध्या के राम मंदिर में इन तमाम पुस्तकों को जो इन्होंने लिखा है, जो रामचरितमानस लिखा है, सुंदरकांड लिखा है, वो वहाँ डोनेट कर सकें। और इनकी इच्छा है कि जैसे हर घर तिरंगा है, उसी तरह से हर घर रामचरितमानस भी पहुँचे, ताकि लोगों को अपने धर्म के बारे में, अपने ग्रंथ के बारे में जानकारी हो सके।
और आगे भी मैं।
मनोरंजन कुमार, दिल्ली तक।